दुनिया की हर परेशानी आपकी हिम्मत के आगे जो है वो घुटने टेक देती है। हिम्मत का मतलब है आपका हिम्मत, आपका आत्मविश्वास, आपका मेहनत। अगर किसी काम के प्रति पूरे ईमानदारी से है तो दुनिया की कितनी भी परेशानी हो ना, वो एक ना एक समय पे आकर जो है वो झुक ही जाती है आपकी हिम्मत और आपके मेहनत के आगे। क्लास को स्टार्ट करूंगा और बोलूंगा चैनल के ऊपर जो भी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा देना ताकि हर एक क्लास का अपडेट आप सभी को मिल जाए, ठीक है। और इस क्लास का पूरा का पूरा जो PDF है आप सभी को success key98.in पर मिल जाएगा। और किसी भी एग्जाम के लिए ऑनलाइन जो टेस्ट प्रैक्टिस सेट, ताकि आप एग्जाम से पहले अपने आप को जज कर पाओ कि आप सभी कितना स्कोर कर पा रहे एग्जाम में, वो टेस्ट आप success key98 का एप्लीकेशन डाउनलोड करने के बाद एप्लीकेशन के ऊपर भी दे सकते हैं या फिर हमारे वेबसाइट पर भी जाकर दे सकते हैं जो है आपका success key98.net। और 349 वाला पैकेज अगर वहां पर जाकर बाई करते हैं तो एक साल के वैलिडिटी के साथ आने वाले एक साल तक हर एग्जाम का टेस्ट आपको दिया जाएगा। कहने का मतलब है कम से कम हर एक एग्जाम का 20-25 सेट दिया जाएगा, ठीक है। और आज कवर करने वाले हैं हम सभी 27 जनवरी के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। उसके पहले एक बार अपने क्लास का टाइमिंग आप सभी देख लेना ताकि आपका जो क्लास है वो एक भी M I double S miss ना हो, ठीक है। सो देखते हैं आज का पहला प्रश्न हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है। और आज का जो पहला प्रश्न है वह यह है, वर्ष 2019 के लिए e governance award of excellence किसने जीता है? Who has won the e-governance award of excellence for the year 2019? और ये अवार्ड जीता है किसने? तो सी विगल, ऑप्शन नंबर आपका बी ने, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने, सर्वोच्च ऑस्ट्रेलियाई नागरिक सम्मान जो है वो पाने वाले चौथे भारतीय किसे सम्मानित किया गया है? और ये किया गया है आपका किरण मजुमदार शॉ, ऑप्शन नंबर आपका डी, जो फोटो में दिखाई दे रही है, इन्हीं को अवार्ड दिया गया है ऑस्ट्रेलिया का सबसे सर्वोच्च पुरस्कार, जिसका नाम क्या है? ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया, ये पुरस्कार का नाम है। अगला प्रश्न हमारे सामने, बरहित और दुमका विधानसभा में अपने काम के लिए इनको चैंपियंस ऑफ चेंज अवार्ड से नवाजा गया है। यानी मैं आपको बता दूं पहले, ये बरहित और दुमका ये जो दोनों विधानसभा है, असेंबली है, ये कहां पर है? तो यह आपका झारखंड में पड़ता है। यहां पर अच्छे काम करने के लिए चैंपियन ऑफ चेंज अवार्ड दिया गया है आपका झारखंड के मुख्यमंत्री जो अभी है आपके हेमंत सोरेन, ऑप्शन नंबर आपका डी याद रखिएगा। और आज का आपका पहला प्रश्न यहीं से निकल कर आ रहा है कि झारखंड के राज्यपाल का नाम क्या है, ये आप सभी को कमेंट कर कर कमेंट बॉक्स में बताना है। यह आपका आज का पहला प्रश्न है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, इंडिया इंटरनेशनल लेदर फेयर यानी चमड़े की मेले का 35वां संस्करण किस शहर में आयोजित किया जाएगा? यहां पर बोल रहा है इंडिया इंटरनेशनल लेदर फेयर यानी चमड़ों का जो मेला लगता है उसका 35वां संस्करण जो है वो किस शहर में आयोजित किया जाएगा? तो यह किया जाएगा आपका चेन्नई में, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। और चेन्नई किसका राजधानी है? तो यह राजधानी है आपका तमिलनाडु का। और वहां के मुख्यमंत्री कौन है? तो इडापडी के पलानीस्वामी। और राज्यपाल तो बनवारी लाल पुरोहित। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, आईएएफ यानी इंडियन एयर फोर्स ने ब्रह्मोस मिसाइल से लेस सुखोई 30 एमकेआई विमान के अपने पहले स्क्वाड्रन को किस राज्य में शामिल किया है? इंडियन एयरफोर्स ने ब्रह्मोस मिसाइल में लैस सुखोई 300 एमकेआई विमान के अपने पहले स्क्वाड्रन को किस राज्य में शामिल किया है? तो वो है आपका कहां पर? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला भी, और वो शामिल किया गया है आपके तमिलनाडु में, ऑप्शन नंबर बी। और तमिलनाडु के बारे में बता ही चुका हूं, वहां के मुख्यमंत्री इडापडी के पलानीस्वामी हैं, राज्यपाल बनवारी लाल पुरोहित और राजधानी आपका चेन्नई। और इंडियन एयर फोर्स के जो चीफ है उनका नाम क्या है? राकेश कुमार सिंह भदौरिया। ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, वर्ष 2018 और 19 के लिए फलों के उत्पादन में किस राज्य ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? अब एक क्वेश्चन मैंने आपको कल बताया था कि सब्जी के मामले में, सब्जी के उत्पादन के मामले में यानी वेजिटेबल के उत्पादन के मामले में जो टॉप स्टेट है वो कौन है? तो मैंने आपको बताया था पश्चिम बंगाल। यहां पर बात कर रहा फ्रूट्स की, यानी फल के उत्पादन में टॉप पर कौन है? तो वो है आपका आंध्र प्रदेश, ऑप्शन नंबर आपका सी। और आंध्र प्रदेश का कैपिटल क्या है? तो वो है आपका हैदराबाद। गवर्नर विश्वभूषण हरिचंद और सीएम कौन है? तो वाई एस जगनमोहन रेड्डी। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किसे भारतीय बैंक के एमडी और सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है? यानी बैंक ऑफ इंडिया के सीईओ और एमडी के रूप में नियुक्त किसे किया गया है? तो उनका नाम है अतानु कुमार दास, ऑप्शन नंबर आपका डी। और आज का आपका दूसरा प्रश्न ये है, बैंक ऑफ इंडिया का टैग लाइन क्या है? आप सभी को कमेंट कर कर बताना है कि बैंक ऑफ इंडिया का टैग लाइन है क्या। ठीक है, ये आपका आज का दूसरा प्रश्न है। हर एक बैंक का अलग-अलग टैग लाइन होता है, जैसे आप सभी को पता है। जैसे एक्सिस बैंक का क्या है तो बढ़ती का नाम जिंदगी, उसी तरह बैंक ऑफ इंडिया का क्या है ये आपको कमेंट कर कर बताना है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, यूपी सरकार यानी उत्तर प्रदेश सरकार ने खेतों में काम करते हुए मर रहे किसानों को वित्त सहायता प्रदान करने के लिए एक योजना शुरू की है। उस योजना का नाम आपको बताना है। मान लो अगर कोई किसान या किसान के परिवार भी और खेत में काम करते हैं और उनका मृत्यु हो जाती है तो उनको एक सहायता दिया जाएगा एक स्कीम के तहत, और कितना सहायता, तो उस परिवार को 5 लाख रुपए दिए जाएंगे। और कौन से योजना के तहत, तो उस योजना का नाम भी आप सभी याद रखिएगा क्योंकि क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। और उस योजना का नाम है आपका ऑप्शन नंबर सी, मुख्यमंत्री कृषक दुर्घटना कल्याण योजना। ये आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन नंबर आपका सी, ठीक है, मुख्यमंत्री कृषक दुर्घटना कल्याण योजना। योजना का नाम बहुत अच्छे से याद रखिएगा। और उत्तर प्रदेश के गवर्नर सभी को पता है, वहां के राज्यपाल है आनंदीबेन पटेल, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, और राजधानी क्या है तो वो है आपका लखनऊ। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, महाराष्ट्र सरकार ने सभी स्कूलों में किस भाषा को जो है वो कंपलसरी कर दिया है? तो जाहिर सी बात है कि महाराष्ट्र का जो लैंग्वेज है वो मराठी है, तो मराठी को ही जो है वो कंपलसरी किया जाएगा। तो आंसर क्या होगा आपका मराठी। और महाराष्ट्र का कैपिटल मुंबई, मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे और राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है कि दृष्टिबाधित क्रिकेटरों को किस शहर में एक विशेष खेल मैदान मिलेगा? यानी जितने भी जो, जो भी प्लेयर जो देख नहीं पाते हैं, जो क्रिकेटर हैं, उनको एक अलग ग्राउंड दिया जाएगा खेलने के लिए। कहां पर? तो बेंगलुरु में। ऑप्शन नंबर आपका डी याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला भी। और बेंगलुरु किसका राजधानी है? तो कर्नाटका का। और कर्नाटका के सीएम कौन है? तो येदियुरप्पा, राज्यपाल वजुभाई वाला, और राजधानी खुद बेंगलुरु कर्नाटका का। अगला प्रश्न हमारे सामने है, पत्रकारिता पुरस्कार में चौदहवें रामनाथ गोयनका उत्कृष्टता को कौन सा, कौन व्यक्ति जो है वो प्रेजेंट करेगा यानी प्रस्तुत करेगा? तो वो अवार्ड जो है देने वाले कौन थे? तो रामनाथ कोविंद। और ये किसने दिया, किसको दिया गया है? तो याद रखिएगा चौदहवां रामनाथ गोयनका एक्सीलेंस अवार्ड जर्नलिज्म के क्षेत्र में दिया गया है आपके दो लोगों को जो बीबीसी पर काम करते हैं। उन दो लोगों का नाम क्या है? एक का नाम है आपका देवलीना रॉय और पहला नाम क्या है आपका सर्वाप्रिया संगवान। ये दो नाम याद रखिएगा, इन दो लोगों को दिया गया है चौदहवां रामनाथ गोयनका एक्सीलेंस अवार्ड। ठीक है, तो ये थे आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कब का? 27 जनवरी का। और इसका पूरा PDF आपको success key98 डॉट इन पर मिल जाएगा या टेलीग्राम पर भी जो है वो शेयर कर दिया गया, तो वहां से भी आप सभी डाउनलोड कर लीजिएगा। ठीक है, सो जितने भी मेरे भाई बहन हैं सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। आपका दिन बहुत अच्छा हो और अपने साथ साथ अपने मम्मी और पापा दोनों का ही ख्याल रखिएगा। और जाते जाते यही बोलूंगा, क्लास का टाइमिंग देख लेना ताकि आपका एक भी क्लास जो है वो बिल्कुल भी मिस ना हो। ठीक है, चलिए।